नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपके सामने हम पेश करने वाले हैं KVS के ऑनलाइन फॉर्म से रिलेटेड की। फ्रेंड्स, जैसे कि नोटिफिकेशन का वीडियो हमने पहले ही बना दिया है, जो कि फ्रेंड्स आप जाके हमारे यूट्यूब चैनल जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, सारी सारी नोटिफिकेशन, सारी सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और साथ ही फ्रेंड्स पूरी पूरी जानकारी आपको देंगे इस वीडियो में KVS के फॉर्म को ऑनलाइन करके। तो फ्रेंड्स देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को और दिखाते हैं आपका KVS का फॉर्म किस प्रकार से अप्लाई करना है और किस प्रकार से आप इसका सक्सेसफुली अप्लाई करके अपना फॉर्म सबमिट कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पर आपके सामने यहाँ पे पूरा पूरा डिटेल खुल चुका है, जहाँ पे KVS की नोटिफिकेशन और भी सारी जितनी वैकेंसी है उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिख रहा है पूरे पूरे स्क्रीन पे। फ्रेंड्स, ये इस चैनल को आप सर्च करके पूरी डिटेल आप प्राप्त कर सकते हो। फ्रेंड्स, चलते हैं फटाफट अपना स्टार्ट करते हैं KVS के एप्लीकेशन फॉर्म को और देखते हैं आपका ऑनलाइन किस प्रकार से होगा और एप्लीकेशन फॉर्म को किस प्रकार से कौन कौन स्टेप से फिलअप करना होगा। तो फ्रेंड्स, फटाफट कर लेते हैं अपना वेबसाइट को ओपन और सिंपली सर्च बार में टाइप करना होता है आपको K V S Sangathan dot N I C dot in और then आपको सिंपली एंटर प्रेस कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप एंटर प्रेस करते हैं तो आपके सामने इसका ऑफिशियल पेज खुल जाता है। अगर फ्रेंड्स ऑफिशियल पेज आपके सामने नहीं आता है, किसी वजह से आप नहीं आ पाते, इसका लिंक डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से डायरेक्टली इस पेज पे आप आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप इसे खोलते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ये विंडो खुल के आता है, जहां पे क्लिक है to apply district requirement Kendriya Vidyalaya Sangathan. Friends, then आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है, जहाँ पे to apply direct requirement in Kendriya Vidyalaya Sangathan. जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे तीन चार ऑप्शन दे दिए हैं, तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले एक बार टीचिंग पोस्ट वाला अप्लाई करके देखेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो बना देंगे जहाँ पे नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए भी आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखा देंगे। फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे अप्लाई एप्लीकेशन फॉर्म को। तो फ्रेंड्स डायरेक्टली यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाता है। और फ्रेंड्स इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जहाँ पे आपको मिलता है ये न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है आपको, इसके बाद मिल जाता है लॉगिन करने का ऑप्शन मिल जाता है। और साथ ही फ्रेंड्स अगर अपना पासवर्ड रजिस्ट्रेशन करने के बाद अगर भूल गए हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर पासवर्ड फॉरगेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। और साथ ही यहाँ फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर, यानी कि फ्रेंड्स अगर रजिस्ट्रेशन आपने कर दिया है और किसी वजह से आपका रजिस्ट्रेशन नंबर गुम हो गया या खो गया है तो फ्रेंड्स वो नहीं मिल रहा है, आप यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देर ना करते हुए सिंपली आपको रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इसकी फ़ीस की डिटेल और साथ में एप्लीकेशन फॉर्म में जो जो डिटेल्स लगने वाली है, कितने के बिग फोटो सिग्नेचर, वो सारी डिटेल आप आपके सामने आ जाती है। तो आप सबको इसको पढ़ना है और सिंपली यहाँ पे क्लिक करके इसे क्लिक है टू प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। दो then friends आपके सामने खुल के आ चुका है अपना एप्लीकेशन फॉर्म। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले ऊपर आपको अपना नाम लिखना होता है, जहाँ पे फ्रेंड्स अपना नाम फ्रेंड्स आप लिखते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अपना यहाँ पे नाम आपको लिख देना है, उसके बाद अपने फादर का नेम लिख देना है। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट नीचे आपका ऑप्शन आ जाता है जहाँ पे मदर नेम लिखना है।
Then friends आती है आपकी डेट ऑफ बर्थ, जहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ से कैलेंडर के हिसाब से चुन लेना है, सिलेक्ट कर लेना है। जो फ्रेंड्स आपका डेट ऑफ बर्थ है यानी कि हाई स्कूल मार्कशीट में जो डेट ऑफ बर्थ आपका दिया हुआ है वही डेट ऑफ बर्थ आप डालेंगे। और इसके बाद आपको हो जाता है जेंडर सिलेक्शन, जिसको आप सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आइडेंटिटी में यानी कि आइडेंटिटी टाइप में आप एड्रेस प्रूफ के लिए आइडेंटिटी टाइप के लिए क्या यूज़ कर सकते हैं, PAN card, passport, voter ID card, ration card, bank passbook detail या ड्राइविंग लाइसेंस या एनी अदर ऐसी गवर्नमेंट आईडी जिसमें आपका फोटो लगा। तो फ्रेंड्स डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे आधार कार्ड नंबर भी डाल सकते हैं। तो फिर हमने फ्रेंड्स यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाला और इसके बाद फ्रेंड्स अपना जो एड्रेस है आपको सिंपली यहाँ पे फिलअप कर देना है। और इसके बाद अपने एड्रेस को फ्रेंड्स यहाँ फोर टू फोर आपको फिलअप करना है, कोई भी डिटेल आपको यहाँ पे मिस्टेक नहीं करनी है, जो कि बहुत ध्यानपूर्वक आपको यहाँ पे फिलअप करते हुए आगे बढ़ना है। या फ्रेंड्स अपनी कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है कि जैसे कि आप इंडिया कंट्री से तो इंडिया आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो उस स्टेट को आप यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। नीचे फ्रेंड्स आता है डिस्ट्रिक्ट, जहाँ फ्रेंड्स क्लिक करेंगे तो आपके सामने सारे डिस्ट्रिक्ट खुल जाएंगे। जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं उस डिस्ट्रिक्ट को आपको यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद फ्रेंड्स अपने पिन कोड को यहाँ पे ज़रूर डाल देना है, जहाँ फ्रेंड्स आप इसके बाद आता है फ्रेंड्स ईमेल आईडी और कंफर्म उसी ईमेल आईडी को। फ्रेंड्स ईमेल आईडी डालने से पहले आपको केयरफुली बता दिया जाए, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप ईमेल आईडी डालते हैं तो फ्रेंड्स उसका वेरिफिकेशन होता है। तो फ्रेंड्स ध्यानपूर्वक ईमेल आईडी डालें जो कि चलती हुई कंडीशन में है, जिसको ओपन कर सकें, जिसका ओटीपी फ्रेंड्स यहाँ पे आप वेरीफाई कर सकें। नेक्स्ट वन आता है आपका यहाँ पे simply mobile number. Mobile number भी फ्रेंड्स आपको वही डालना है जो फ्रेंड्स आपके पास अवेलेबल है और जो कि जिसका आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसके बाद नीचे आता है अगर आपका सेम एड्रेस दोनों सेम है तो फ्रेंड्स आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है, जिसके बाद फ्रेंड्स आपका एड्रेस डिटेल अपने आप यहाँ पे फिलअप हो जाता है। नेक्स्ट फ्रेंड ऑप्शन आता है आपका पासवर्ड डिटेल फिलअप करने का, जो कि फ्रेंड्स आपको पासवर्ड कम से कम फ्रेंड्स आपका आठ से लेकर तेरह करेक्टर तक का होना चाहिए। फ्रेंड्स इससे नीचे का करेक्टर आपका यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स पासवर्ड का हिंट जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ से आप पासवर्ड क्रिएट करने में काफ़ी आसानी होगी और अपना पासवर्ड जो है आप काफ़ी जल्दी क्रिएट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स इसके बाद चलते हैं नीचे सिक्योरिटी क्वेश्चन में, जहां फ्रेंड्स आपको सिंपली यहाँ पे इन चारों पांचों ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन को चूज़ करना है और फ्रेंड्स उसके बाद सिंपली उसका आपको आंसर दे देना है। फ्रेंड्स इसमें से कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं और अपना आंसर यहाँ पे लिख सकते हैं, ताकि फ्रेंड्स आपको पासवर्ड रिकवर करने में या रजिस्ट्रेशन नंबर रिकवर करने में आपको काफ़ी आसानी हो। सो फ्रेंड्स जब आपकी सारी डिटेल यहाँ पे फिलअप हो जाए तो फ्रेंड्स एक बार फॉर्म को आपको चेक कर लेना है और चेक करने में सिंपली कैप्चर को भरना है और इसके बाद फ्रेंड्स सिंपली इसे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन देता है कि क्लिक here registration form. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसको कट करना है और अपनी डिटेल को यहाँ पे देखना है और सिंपली सबको यहाँ पे टिक करते हुए आपको यहाँ पे आगे बढ़ना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे हम सबको यहाँ पे वेरीफाई करते हैं, वेरीफाई करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको एग्री बटन पे क्लिक करना है और simply submit and send OTP button पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे यहाँ पे सबमिट सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन पे एक ओटीपी जाता है जिसका वेरिफिकेशन आपको यहाँ पे करना है। तो फ्रेंड्स फटाफट डाल लेते हैं अपने ओटीपी को। सो फ्रेंड्स ओटीपी जब आप यहाँ पे फिलअप कर देते हैं तो सिंपली आपको कर देना है यहाँ पे सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है और आपका पहला स्टेप है यानी कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म वाला स्टेप आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अभी फ्रेंड्स बात आती है एप्लीकेशन फॉर्म की, जहाँ पे फ्रेंड्स सिंपली आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। जहाँ फ्रेंड्स आपको चार पाँच छः ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, जहाँ पे केवाईसी से लेके और साथ में आपके एग्जामिनेशन सेंटर, क्वालिफिकेशन डिटेल और पर्सनल डिटेल, सारी डिटेल आपको यहाँ पे फिलअप करनी है। तो फ्रेंड्स कर देते हैं सबसे पहले पर्सनल डिटेल पे क्लिक। इसके फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे फॉर्म खुल जाएगा, जहाँ फ्रेंड्स आपको नेशनलिटी आपको इंडियन, और उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप जम्मू कश्मीर से ये, ये बिलोंग टू यहाँ पे इस डेट से इस डेट में बिलोंग करते हैं फ्रेंड्स आपको यस करना है या तो फ्रेंड्स नो कर देना है। वैसे फ्रेंड्स आपको नो ही करना है। यहाँ पे कैटेगरी फ्रेंड्स यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं, ओ बी सी एस सी किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं फ्रेंड्स कैटेगरी यहाँ पे चूज़ करते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे सिंपली इन क्वेश्चनों का आंसर आप नो यस में दे सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक विजुअल आइडेंटिटी मार्क देना है, जैसे कि फ्रेंड्स आपका जो बॉडी पे कट मार्क हो, जैसे कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कट मार्क या बॉडी बॉडी मार्क जो भी आपका निशान है, मोल है, तिल है, जिसका भी यहाँ फ्रेंड्स आपको ये देना है। साथ में फ्रेंड्स मैरिटल स्टेटस आप सिंगल मैरिड या डिवोर्स्ड जो भी है फ्रेंड्स उसमें से एक को आपको यहाँ सिलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स सिंपली आपको सिंगल सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देन आपको यहाँ पे नीचे जो कैप्चर कोड आपको मिल जाता है वही कैप्चर कोड आपके यहाँ पे सिंपली यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे फ्रेंड्स आप कैप्चर कोड भरते हैं तो आपका जो पर्सनल डिटेल वाला कॉलम है सब कुछ फिलअप हो जाता है और सिंपली सेव एज नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे यस करते हैं तो आपके सामने जो पहला स्टेप है आप कंप्लीट कर देते हैं। अभी फ्रेंड्स इसके बाद फ्रेंड्स आपका सामने आ जाता है अप्लाई फॉर, किस पोस्ट के लिए फ्रेंड्स आप अप्लाई कर रहे हैं। फ्रेंड्स क्लिक करेंगे तो आपके सामने जिस भी सब्जेक्ट से आपने किया हुआ है फ्रेंड्स पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर, यानी कि फ्रेंड्स आप PGT के लिए जो अप्लाई कर रहे हैं फ्रेंड्स किस सब्जेक्ट से फ्रेंड्स सिंपली उस सब्जेक्ट को यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स इस सब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने आ जाता है सेंटर चूज सेंटर, यानी कि सेंटर आपको यहाँ पे चार सेंटर चुनने को मिलेंगे फ्रेंड्स अपने डिस्ट्रिक्ट के, अपने स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के अनुसार अपने सेंटर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पे फटाफट आप सेंटर का सिलेक्शन कर लेते हैं, चारों सिलेक्ट सेंटर का फ्रेंड्स सिलेक्शन अपनी इच्छा अनुसार आप कर सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप सेंटर सिलेक्ट कर लेते हैं, सेंटर सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं friends, perfectly in teaching in Hindi and English medium. Friends आपको यस या नो फ्रेंड्स इसमें जवाब देना है। फ्रेंड्स आप यस कर सकते हैं फ्रेंड्स, अदरवाइज फ्रेंड्स नो कर सकते हैं। आपके पास कंप्यूटर नॉलेज है अगर थोड़ी बहुत तो फ्रेंड्स आप कंप्यूटर एप्लीकेशन जानते हैं, यानी कंप्यूटर के बारे में जानते हैं कुछ, तो फ्रेंड्स सिंपली यस करना है। और उसके बाद सिंपली उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो नीचे कैप्चर कोड लिखा होता है वही कैप्चर कोड आपको यहाँ पे फिलअप करना है और इसके बाद उसी अक्षर को आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट बटन पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पे सेव नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इसके बाद आ जाता है एप्लीकेशन के फॉर्म के मेन पार्ट, जहाँ फ्रेंड्स आपकी एजुकेशन से रिलेटेड सारी डिटेल यहाँ पे फिलअप करनी होती है। जो फ्रेंड्स सबसे पहले अपना है पासिंग ईयर चूज़ करेंगे। पासिंग ईयर फ्रेंड्स आपका जो पासिंग ईयर है फ्रेंड्स वो चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका कोर्स स्ट्रीम क्या है, फ्रेंड्स कोर्स टीम यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स अपनी बोर्ड का जो है फ्रेंड्स आपने जिस बोर्ड से जिस जगह से किया है उस यूनिवर्सिटी उस बोर्ड को आपको सिलेक्ट करना है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली रिजल्ट मोड, जैसे कि रिजल्ट में सीपीजी होने वाला, परसेंटेज होने वाला, तो फ्रेंड्स उसकी डिटेल आपको यहाँ पे डालनी है, जैसे कि टोटल मार्क, उसके बाद अपना ओबिडेंट मार्क, जितना नंबर आपको यहाँ पर प्राप्त हुआ है तो फ्रेंड्स उस चीज़ को यहाँ पे एंटर कर देना। सो फ्रेंड्स अपनी एजुकेशन से रिलेटेड, जैसे आपने एजुकेशन से रिलेटेड आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की डिटेल डाली, इसके बाद फ्रेंड्स अपने बीएड की क्वालिफिकेशन की डिटेल डाली और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे जैसे डिटेल आप फिलअप कर देते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ सिंपली नीचे मिल जाता है अपना कैप्चर कोड एक बार दोबारा से। जो कैप्चर कोड को यहाँ पे सिंपली जैसी प्रकार से हमेशा भरते आए हैं फ्रेंड्स उसी प्रकार से आपको यहाँ पे फिर से अपने कैप्चर कोड को यहाँ पे फिलअप करना है और simply next and save button पे क्लिक कर देना है। Then friends जैसे यहाँ पे सेव करते हैं तो आपके सामने friends are you employ of KVS, friends अगर आप एम्प्लॉय हैं तो फ्रेंड्स आपको यस करना, अगर एम्प्लॉय नहीं है फ्रेंड्स तो आपको सिंपली यहाँ पे नो करते हुए इसको आगे बढ़ा देना है। तो फ्रेंड्स इसके बाद अपना जो कैप्चर कोड है फिर उसी प्रकार से आपको भरना है। तो फ्रेंड्स सिंपली इसे फिर से save as a next button पे आते हैं तो फ्रेंड्स आपके सामने नेक्स्ट ऑप्शन जो आ जाता है फोटो और सिग्नेचर का डिटेल, जहां फ्रेंड्स अपनी फोटो सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। जो फ्रेंड्स फोटो का साइज के बारे में बता दें तो फोटो का साइज फ्रेंड्स यहाँ पे 10 से लेके 200 के बी तक होने वाला है और सिग्नेचर का साइज यहाँ पे 4 से लेके 30 के बी तक होने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स आप फोटो और सिग्नेचर यहाँ पे आप अपलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स फटाफट कर लेते हैं अपनी फ़ोटो को अपलोड और देखते हैं किस प्रकार से अपनी फ़ोटो को अपलोड करते हैं। सिंपली फ्रेंड्स चूज़ बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे फ़ोटो क्लिक हो जाएगा, जहाँ फ्रेंड्स अपनी फ़ोटो को यहाँ पे सिलेक्ट करके इस रिसाइज करके अपना सिलेक्ट करके इस प्रकार से अपना अपलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स आप ओरिजिनल फोटो यहाँ की जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ है अपलोड ओरिजिनल, then friends जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ फोटो जो ओरिजिनल है ये अपलोड हो जाएगी। अपलोड बटन पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स आपका फोटो जो है successfully image file uploaded successfully यहाँ पे ओके हो जाएगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स आता है सिग्नेचर, जहाँ फ्रेंड्स सिग्नेचर को चूज़ करेंगे और इसके बाद सिंपली यहाँ पे सिग्नेचर सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली अपलोड ओरिजिनल बटन पे क्लिक कर देना है, जहाँ फ्रेंड्स अपलोड करें पे अपलोड वाले बटन पे क्लिक करते ही आपका सिग्नेचर भी है सक्सेसफुली यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। Then friends कर देना है इसे ओके और इसके बाद नीचे फ्रेंड्स अपने कोड को एंटर करना है और इसके बाद आपको सिंपली हर बार की तरह simply save as a next button पे क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स आपको यस करना है। यस करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे आ जाते हैं अपने एप्लीकेशन के प्रीव्यू में, यानी कि फ्रेंड्स आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है सक्सेसफुली फिलअप हो चुका है। फ्रेंड्स अभी फॉर्म आपने फिलअप कर दिया है तो फ्रेंड्स अपनी डिटेल को एक बार फिर से चेक करेंगे और अपनी डिटेल को एक बार रीचेक करते हुए इसे देख लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपकी कोई भी गलती होती है तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो सकता है। फ्रेंड्स अपनी डिटेल को केयरफुली एक बार चेक करेंगे। चेक करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपकी डिटेल यहाँ पे सब कुछ सही है, सब आपने सही भरा है, करेक्ट भरा है, तो सिंपली यहाँ पे सभी ऑप्शनों को वेरीफाई करना है और इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे यहाँ पे मिल जाता है फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, यानी कि एप्लीकेशन का लास्ट पार्ट जहाँ पे अपने एप्लीकेशन को फाइनल और सबमिट कर देना है। देन फ्रेंड्स जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक है टू वेरीफाई अपनी ईमेल आईडी को फर्स्ट आपको सबसे पहले वेरीफाई करना है। जैसे कि आपको वीडियो को स्टार्टिंग में आपको बताया गया था कि आपको ईमेल आईडी वेरीफाई करना बहुत ही आवश्यक है। फ्रेंड्स डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करेंगे वेरीफाई टू ईमेल आईडी, जहाँ फ्रेंड्स अपने कोड को यहाँ पे एंटर करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे अपने ईमेल आईडी पे एक जो है ओटीपी जाता है, जिस ओटीपी को फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सिंपली एंटर करना है और इसके बाद वेरीफाई करना है। तो फ्रेंड्स साइड में हमने अपना ईमेल आईडी खोल के रखा हुआ है जैसे तो फ्रेंड्स अपनी ईमेल आईडी को सिंपली ओपन कर लेंगे। ओपन करने के फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो पासवर्ड है वो आ चुका है। जैसे कि सबसे पहले वाला ही हमारा ऑप्शन है, यहाँ पे पासवर्ड आ चुका है जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा स्क्रीन पे। जहाँ फ्रेंड्स अपने ओटीपी को यहाँ पे चेक कर लेना, आपका ओटीपी कहाँ पे फ्रेंड्स ओटीपी यहाँ पे आ चुका है। ओटीपी को यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं, तो आप याद कर लीजिए। कॉपी करने के फ्रेंड्स सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और सिंपली यहाँ वेरीफाई बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो your email ID successfully verified, go to the home. Simply friends यहाँ पे होम पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एप्लीकेशन का जो फ्रेंड्स यहाँ पे डिटेल है सब कुछ यहाँ पे आ जाता है। और इसके फ्रेंड्स जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मिल जाता है आपको फाइनल सबमिट का बटन। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सिंपली फाइनल सबमिट कर देना है। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आते हैं एक बार फिर से अपनी डिटेल को वेरीफाई करते हैं। वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे मिलता है। देन फ्रेंड्स आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आपके सामने पूरा कंफर्मेशन पेज है जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने आ चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डाउनलोड करेंगे कंफर्मेशन पेज का। जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इसका कंफर्मेशन पेज आ चुका है फ्रेंड्स। जैसे कि फ्रेंड्स पेज पूरा आपके सामने खुल चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेते हैं आपका एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट है। तो फ्रेंड्स इसे सिंपली डाउनलोड कंफर्म पेज पे कर लेते हैं। फ्रेंड्स इसके बाद फ्रेंड्स अपनी एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करना है, प्रिंट करके अपना रख लेना है। तो फ्रेंड्स वीडियो में बस इतना ही। फ्रेंड्स अगर वीडियो में कोई चीज़ ना समझिए फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आपके लिए Whatsapp Number ज़रूर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं और अपने एप्लीकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन को आप पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें ताकि वे अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सक्सेसफुली सबमिट कर सके। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।